अब देखो बच्चों, आज जो मैं टॉपिक डिस्कस करूँगा और ये है free redical substitution. ओके, तो देखो बच्चों, free redical substitution ये मेनली किसमें दिखाई देता है आपको? एल्केन्स में, या हम ये कहें सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स, जिसमें आप देखोगे कि जो एल्केन की कार्बन चेन है उससे जो हाइड्रोजन अटैच हैं वो क्या होंगे, सब्सटीट्यूटेड हो जाते हैं किसी दूसरे free redical से। ओके, तो सबसे पहले तो मैं एक रिएक्टिविटी के बारे में थोड़ा सा बता दूँ कि रिएक्टिविटी ऑफ एल्केन, ठीक है, कि हम ये देखेंगे कि इन्हीं में क्यों मिलता है free redical substitution, electrophilic, nucleophilic, इस तरह का सब्सटीट्यूशन इनमें क्यों नहीं मिलता। समझ गए बच्चों? तो ये बता दूँ कि जो एल्केन्स होते हैं बच्चों, alkanes are quite inert towards common reagent like acids, ठीक है, bases, oxidizer, reducer, electrophile, nucleophile. समझ गए बच्चों कि जो एल्केन्स होते हैं ना, जनरली इन रिएजेंट के रिस्पेक्ट में अगर आप देखोगे तो ये इनर्ट होते हैं, मींस इनसे कोई रिएक्शन नहीं करते। It is due to non polar, ठीक है, nature of C C and C H bond. समझ गए बच्चों कि जो एल्केन होते हैं उनमें सी सी और सी एच जो बॉन्ड है, ठीक है, ये क्या होते हैं बच्चों, टोटली नॉन पोलर होते हैं। ये इनकी रिएक्टिविटी, सॉरी, इलेक्ट्रोनिगेटिविटी के कारण ऐसा है कि आप देखोगे कार्बन और हाइड्रोजन, इनकी इलेक्ट्रोनिगेटिविटी में ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, बहुत ही लिटिल डिफरेंस। कार्बन की आप नॉर्मली देखते हैं 2.5 है, हाइड्रोजन की 2.1, इसलिए ऐसा होता है। देयरफॉर अब हम आते हैं कि जो ऐसा रीजन होता है अब क्यों अटैक नहीं करते, तो देयरफॉर जो पोलर रिएजेंट हैं बच्चों, ठीक है, polar reagent do not find reaction site in alkane carbon chain. समझ गए ना कि अब वो नॉन पोलर है। अब जैसे ही रिएक्टेंट एल्केन के पास पहुंचेगा उसे अटैक करने के लिए कहीं ना कहीं तो रिएक्शन साइट चाहिए ना, एक पोलर साइट तो चाहिए। अब जो वो साइट ही नहीं मिल रही है तो वो कैसे अटैक करेगा, समझ गए ना। एट हाई टेम्परेचर, लेकिन आप देखोगे कि इनमें free redical substitution क्यों होता है कि एट हाई टेम्परेचर, समझ गए बच्चों, एट हाई टेम्परेचर जो एनर्जीज होती हैं, energies of collision, collisions are sufficient, sufficient for breaking, breaking, ठीक है, C H and C C bonds of alkane and resulting, resulting the formation of, formation of free radicals, ठीक है। और यही free redical क्या होते हैं, which combines with, ठीक है, other reagent free radicals. ये इसका रीजन, इतना सा ध्यान रखना है कि जो एल्केन्स होते हैं बच्चों वो एक नॉर्मल जो हमारे कॉमन रिएजेंट्स हैं, acid, base, oxidiser, reducer, nucleophile, electrophiles, इनके रिस्पेक्ट में देखा जाए तो ये इनर्ट है। ऐसा रीजन क्या है कि सी सी बॉन्ड और सी एच बॉन्ड जो है नॉर्मली नॉन पोलर होता है। अब ऐसे में जब पोलर रिएजेंट आएगा उसके पास तो उसको कोई भी ऐसी साइट नहीं दिखाई देती एल्केन में जहां वो अटैक कर सके। लेकिन अगर हम हाई टेम्परेचर रखें तो उन मॉलिक्यूल्स में बहुत ही कॉलिजन होता है तेजी से, और उस कॉलिजन की जो एनर्जी है वो इतना हो जाती है कि वो C H C C bond को ब्रेक कर देती है, और एल्केन ऐसे में free radicals बनाते हैं और जो रिएक्शन है वो स्टार्ट हो जाती है। तो अगर हम यहां देखें कि जो रेट ऑफ free redical, ठीक है बच्चों, free redical substitution जो है directly proportional to the stability of free radical. समझ गए बच्चों कि जो free redical होती है उसकी स्टेबिलिटी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। अब अगर आपको free redical की स्टेबिलिटी देखनी है तो आप क्या करेंगे, स्टेबिलिटी ऑफ free redical, ठीक है, सबसे पहले आपको देखना है रेजोनेंस मतलब डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू रेजोनेंस, फिर हाइपर कॉन्जुगेशन बच्चों, ठीक है, कि उसमें दो दूसरा पॉइंट, और फिर तीसरा देखना है आपको इंडक्टिव इफेक्ट, ठीक है। जिनमें रेजोनेंस होगा, हाइपर कॉन्जुगेशन होगा, इंडक्टिव इफेक्ट भी होगा, वो बहुत ज़्यादा स्टेबल होंगे। देखो एक एग्जांपल से समझाता हूं कि कौन सबसे फास्ट free redical substitution करेगा। सपोज ये हमारे पास, ठीक है, कंपाउंड है, इसमें ये हाइड्रोजन है बच्चों, ठीक है, मैं इनमें ये हाइड्रोजन लगा देता हूं ऐसे, ये है, इनको मैं इस तरह से लिख दूं कि ये है ए टाइप का, ये है बी टाइप का, ये है सी, ये है डी, ये है ई और ये है एफ। इसमें इस तरह से ये हाइड्रोजन दिख रहे हैं। अब आता है कि इनमें से रिएक्टिविटी ऑर्डर अगर हम देखें कि reactivity order of these hydrogen, तो अब आप देखोगे कि कहाँ का हाइड्रोजन अगर सबसे पहले फ्री होगा तो वहां का free redical कहाँ स्टे-, स्टेबल होगा। तो देखो बच्चों, सबसे पहले अगर मैं बी हाइड्रोजन की बात करूं, ठीक है, तो जैसे ही बी हाइड्रोजन हटेगा, सोचो आप कि आपके पास ये रेडिकल बन जाएगा ऐसा, ओके। तो यहां पर देखो आप कि कौन-कौन से इफेक्ट दिखाई दे रहे हैं, इफेक्ट जो कि विच स्टेबलाइज्ड this radical, ठीक है। तो आप देखो यहां से इसका क्या होगा, इन रेजोनेंस इफेक्ट, ठीक है, ये है। तो इसका सबसे पहले तो आप देखो रेजोनेंस इफेक्ट कि इसमें रेजोनेंस इफेक्ट आ रहा है, है ना, सबसे इफेक्टिव है कि ये बॉन्ड यहां जाएगा इस तरह से और ये free redical यहां जाएगा, एक। दूसरा देखो आप हाइपर कॉन्जुगेशन है ना, किसका हाइपर कॉन्जुगेशन, आप देखो इस ग्रुप का, मिथाइल ग्रुप का यहां से, और यहां पर आप देखोगे दो हाइड्रोजन है तो हाइपर कॉन्जुगेशन भी है। और तीसरा है इंडक्टिव इफेक्ट, समझ गए ना कि इंडक्टिव इफेक्ट जो है मिथाइल ग्रुप का, ये पॉजिटिव इंडक्टिव इफेक्ट डालेगा। तो ये तीनों मिलके इफेक्ट, ठीक है, तो दस हम ये कहें कि दस, ठीक है, हाइड्रोजन जो बी नंबर का दिख रहा है ये क्या होगा, हाईली रिएक्टिव। क्या होगा बच्चों, ये बहुत ही ज्यादा रिएक्टिव होगा, रिएक्टिव ये है। तो इस तरह से इस हाइड्रोजन के हटने से जो free redical बना वो बहुत ही ज़्यादा स्टेबल है। रेजोनेंस इफेक्ट के कारण, रेजोन हाइपर कॉन्जुगेशन, इंडक्टिव इफेक्ट, ये सब मिलके इसको रिएक्टिव बनाएंगे, तो सबसे ज़्यादा रिएक्टिविटी हो गई बी की। फिर आप एच डी देखो आप, है ना, यहाँ पर आपको रेजोनेंस इफेक्ट भी दिख रहा है, ये है, और हाइपर कॉन्जुगेशन भी दिख रहा है। हाइपर कॉन्जुगेशन किन हाइड्रोजन का दिख रहा है देखो बच्चों, अगर आप इसमें देखो तो यहां पर दो हाइड्रोजन है ये, तो इसके लिए तो ये हाइपर कॉन्जुगेशन शो करेंगे ना, तो यहां से ये रेजोनेंस भी शो कर सकता है और हाइपर कॉन्जुगेशन, ठीक है। तो रेजोनेंस इफेक्ट भी है, हाइपर कॉन्जुगेशन भी है। अगर हम हाइड्रोजन नंबर, अब हम इसमें आ जाते हैं, ठीक है, आपने बी देख लिया, अब हम ई की बात करते हैं, ई हाइड्रोजन। तो ई हाइड्रोजन के दोनों तरफ देखो आप कि कितने रेजोनेंस, ठीक है, तो इसमें केवल हाइपर कॉन्जुगेशन दिख रहा है, समझ गए बच्चों, हाइपर कॉन्जुगेशन, और कितने एच का, फोर एच, ये फोर एच जो है हाइपर कॉन्जुगेटेड है, जबकि इसमें दो हाइपर कॉन्जुगेटेड हाइड्रोजन थे, ठीक है। फिर आ जाते हैं एच दूसरा, अगला नंबर देखो आप कौन सा, एफ। तो यहां जो एफ है, ठीक है, ये भी किसके कारण है, हाइपर कॉन्जुगेशन। अब इसमें हाइपर कॉन्जुगेशन में देखो कितने एच दिख रहे हैं, तीन दिख रहे हैं ना बच्चों, देखो आप अच्छे से कि इसके एक तरफ ये दो और एक तरफ ये एक, तो तीन हाइपर कॉन्जुगेटेड हाइड्रोजन है, ठीक है। अब हम आ जाते हैं एच कौन से नंबर का जो सबसे पहले है, देखो यहां पे, ठीक है, ए नंबर का। तो यहां पर कोई एक तो वन डिग्री क्या है बच्चों, free redical है ये, ठीक है, और दूसरा है कि only one hyper conjugated hydrogen है ना, वन भी कहाँ हुआ, उसके लिए हाइपर कॉन्जुगेशन तो होगा ही नहीं, सॉरी, ठीक है। तो यहां पर क्या नहीं है, कोई हाइपर कॉन्जुगेशन नहीं है। तो इस तरह से, और अगर हम लास्ट में हाइड्रोजन आ जाते हैं जो कि कहाँ जुड़े हुए हैं, आप देखो ये, ये वाले सी, ठीक है, तो ये विनाइलिक क्या है बच्चों, विनाइलिक हाइड्रोजन।
और ये क्या होंगे? लीस्ट स्टेबल, क्योंकि इनसे बनने वाला free redical बहुत ज्यादा क्या हो जाएगा? अनस्टेबल होगा। तो इसका मतलब है कि अगर हम रिएक्टिविटी का ऑर्डर देखें इन सब में तो सबसे फास्ट कौन हाइड्रोजन रिमूव होगा? बी वाला। देखो एक तो ये टर्सरी है, ठीक है, अगर आप देखें ये क्या है, एक टर्सरी free redical भी है, तो इसमें इंडक्टिव इफेक्ट तो है ही। तो सबसे ज्यादा रिएक्टिव हुआ कौन सा बच्चों? बी। फिर कौन आ जाएगा देखो आप, डी, ओके, क्योंकि उसमें आप देख रहे हैं कि डी वाले में रेजोनेंस भी है, हाइपर कॉन्जुगेशन भी है। डी के बाद अगर आप ई में जाएं तो इसके चारों तरफ कितने हाइड्रोजन दिखाई दे रहे हैं, देखो ई वाले का मैंने लिख दिया हाइपर फोर है, तो फिर कौन आ जाएगा? ई, ठीक है। ई के बाद कौन आ जाएगा उसके बाद? एफ। एफ में देखो आप कितने हाइपर कॉन्जुगेटेड हाइड्रोजन हैं, तीन, तो यहां एफ आ जाएगा। फिर आएगा ए, और सबसे कम जो रिएक्टिव होंगे बच्चों वो कौन से होंगे? सी नंबर के। तो इस तरह से हम किसी भी एल्केन में जो हाइड्रोजन एटम्स हैं वो कितनी फास्ट रिएक्शन करेंगे नहीं करेंगे, ये ध्यान रखना है, ठीक है, कि आप इनको free redical के बेस पर ही पहचान सक-, पहचान सकते हैं कि कौन रेडिकल ज़्यादा स्टेबल है। तो इसका मतलब है कि एक नॉर्मली एक बता दूं कि रिएक्टिविटी ऑर्डर इन एल्केन्स, ठीक है, तो आप देखें कि थ्री डिग्री जो सी एच है हाईली रिएक्टिव, फिर टू डिग्री सी एच, फिर क्या आ जाएगा बच्चों वन डिग्री सी एच, और फिर सी एच थ्री एच। इस तरह से ये इनकी रिएक्टिविटी का क्या है बच्चों, ऑर्डर है। किसका? एल्केन में जो हाइड्रोजन है उनकी रिएक्टिविटी या एल्केन के हाइड्रोजन की रिएक्टिविटी का ऑर्डर। अब हम आ जाते हैं बच्चों एक रिएक्शन में, और ये है हैलोजिनेशन। समझ गए ना कौन सी रिएक्शन ले रहा हूं मैं, हैलोजिनेशन, free redical reaction में हैलोजिनेशन मींस हम ये कहें कि जो सब्स्टिट्यूशन है, substitution of hydrogen by halogen, समझ गए बच्चों, and obtained halogen derivatives, derivatives of alkane. समझ गए ना कि जैसे ही आप हैलोजनेशन कराएंगे तो जो हाइड्रोजन है एल्केन के वो उनका सब्स्टिट्यूशन होगा और क्या आ जाएगा, हैलाइड ग्रुप, और इस तरह से हमें हैलोजन डेरिवेटिव ऑफ एल्केन मिलेंगे। अब यहां दो पॉइंट याद रखना है। अगर एल्केन जो है क्या है बच्चों, एक्सिस में, तो इसमें मोनो हैलोजिनेटेड, ठीक है, जो है प्रोडक्ट जो होगा वो मेजर होगा। समझ गए ना कि आपने एल्केन को एक्सिस में लिया है तो मोनोहैलोजिनेटेड प्रोडक्ट जो है वो मेजर होगा, और अगर आपने हैलोजन को एक्सिस में ले लिया, क्या ले लिया, हैलोजन एक्सिस में, तो यहाँ बनेगा पॉली हैलोजिनेटेड, ठीक है, प्रोडक्ट। अब हम पहले के एग्जाम्पल से समझते हैं। जैसे यहाँ पर है सी एच फोर और प्लस यहाँ लिखा है सी एल टू, ठीक है बच्चों, यहाँ लिख दिया एक्सिस में, और यहाँ पर जो लाइट है या हीट है, हाँ ये बता दूँ मैं, ठीक है, कि डेरिवेशन ये in the presence of heat और लाइट, ठीक है, कि हीट और जब लाइट का यूज करते हैं तब हमें क्या मिलता है बच्चों, ये free redical substitution दिखाई देता है। तो यहाँ पर अगर आपको एक्सिस में लिखा है तो देखो यहाँ बनेगा C H three C L, यहाँ क्या रिमूव हो जाएगा सी एल, फिर और सी एल टू आपने दे रखा है, लाइट दे रखी है, तो C H two C L two बन जाएगा, और C L two S C L निकल जाएगा तो C H C L three, और फाइनली सी सी एल फोर अगर आपने और ये है, और यही हमारा इसमें क्या बन जाएगा बच्चों, मेजर प्रोडक्ट। ठीक इसी तरह से लिखा है C two H six plus C L two, axis में लिखा है, ठीक है, और यहाँ लिखा है इस तरह से सी एल टू, तो C two C L whole six, ये क्या बनता है इसमें, मेजर प्रोडक्ट, ठीक है। तो आपने हैलोजन को एक्सिस में लिया तो आपने देखा पॉलीहैलोजनेटेड प्रोडक्ट्स ज्यादा बनते हैं। अब आता है कि अगर ऐसा लिखा है कंडीशन में कि सी एच फोर यहाँ लिखा है एक्सिस में, ठीक है, और प्लस सी एल टू यहाँ लिमिट में लिखा है, इसको लिमिट में रखा जाए, ठीक है, और यह लाइट और हीट है तो यहाँ एच सी एल निकलेगा और C H three C L, तो यहाँ पर ये क्या होगा बच्चों, मेजर प्रोडक्ट। ओके, ठीक इसी तरह से आता है ना क्वेश्चन कि सी टू एच सिक्स है, ठीक है, एक्सिस में ले लिया जाए तो मेजर प्रोडक्ट क्या होगा, तो हमें मिलेगा C two H five C L, यही हमारा क्या होगा बच्चों यहाँ पर मेजर प्रोडक्ट होगा। तो इस तरह से आपको ध्यान रखना है कि एल्केन एक्सिस में है या हैलोजन एक्सिस में है, उसी हिसाब से प्रोडक्ट। एक तो ये क्वेश्चन होता है। अब अगला आता है हमारे पास number of, number of monohalogenated products की वैल्यू निकालना, number of mono halogenated product is equal to ये होता है बच्चों number of sets of equivalent hydrogen. समझ गए ना कि जो हमें हाइड्रोजन के सेट्स मिल रहे हैं इक्विवेलेंट, वो जितने हैं उतने ही हमें मोनोहैलोजनेटेड प्रोडक्ट्स मिलेंगे। अब आता है कि इक्विवेलेंट हाइड्रोजन सेट क्या कहलाता है बच्चों, इक्विवेलेंट सेट ऑफ हाइड्रोजन ये क्या है? तो ध्यान रखें कि ये कहलाएगा group of hydrogen having same chemical nature या बिहेवियर। समझ गए बच्चों कि एक ऐसा हाइड्रोजन का ग्रुप जिसमें सेम केमिकल नेचर होगा, मतलब हम उनमें से किसी भी हाइड्रोजन को सब्स्टिट्यूट करेंगे हमें प्रोडक्ट अलग-अलग दिखाई नहीं देगा। देखो जैसे ये है बेंजीन, आप जानते हैं इसमें छह हाइड्रोजन है। अब इनमें से किसी भी हाइड्रोजन को आप सब्स्टिट्यूट कर दें और मान लो उसमें हैलाइड जोड़ दें तो ये पॉसिबल नहीं बता पाना कि कौन सा हाइड्रोजन आपने हटा दिया। मतलब नेचर की हमने पह, कोई भी हट सकता है और एक ही वन प्रोडक्ट बनेगा बच्चों। तो हम यहां कहेंगे कि इक्विवेलेंट सेट क्या है, सेट ऑफ हाइड्रोजन कितने हैं आप बता सकते हो, तो इसमें कितना है वन सेट बच्चों, क्योंकि सारे हाइड्रोजन एक से हैं, ऐसा नहीं है कि कोई ये वाला है तो अलग रिएक्शन देगा, ये अलग है। हाँ, अगर हम एक जुड़ जाए फिर दूसरा देखें तो फिर तीन प्रकार के हाइड्रोजन दिखाई देंगे। ठीक इसी तरह से लिखा है C H three C H three, तो इसमें भी क्या है बच्चों, one set of equivalent hydrogen. ठीक है, ये लिखा है C H three C H two and C H three. तो ध्यान रखें ये सेट अपने आप में अलग होगा एक, और एक सेट ये होगा। तो इसमें कितने दिखाई दे रहे हैं, two sets of equivalent hydrogen. ठीक है, ठीक इसी तरह से मान लो मैंने लिख दिया ऐसा, ठीक है, तो एक दो तीन चार पांच, ये चार पांच कार्बन है। तो देखो ये अपने आप में अलग नेचर शो करेगा बच्चों, ये अलग नेचर शो करेगा, एक ये अलग शो, और इसमें आप जाओगे तो आप देखोगे इसमें फोर जो हैं सेट्स ऑफ इक्विवेलेंट हाइड्रोजन। देखिए ना चार सेट हो गए। अब मान लो मैंने कहा ये है एक एल्केन, एक एल्केन ये है, इसमें कितने इक्विवेलेंट सेट हैं हाइड्रोजन, तो ये है वन। समझ गए बच्चों, इसमें पूछें तो भी कितना है वन।
तो आपको इक्विवेलेंट हाइड्रोजन पहचानना आना चाहिए। जैसे मैंने कहा कि इसके कितने प्रोडक्ट पॉसिबल हैं, ठीक है, अगर हम इसमें क्लोरिनेशन करा दें, ये है क्लोरिनेशन, तो देखो इसके कितने प्रोडक्ट होंगे। एक तो बच्चों ऐसा हो सकता है कि यहाँ Cl जोड़ दो इस कार्बन से, ठीक है, एक ऐसा हो सकता है कि Cl यहाँ से जोड़ दो, एक, ठीक है, और देखो आपको ये है, एक और यहाँ पर देखो यहाँ Cl जोड़ दो, ठीक है, और एक प्रोडक्ट और ऐसा बनेगा जिसमें Cl यहाँ जोड़ दो। तो आप देख रहे हैं कि कितने प्रोडक्ट मोनो वाले हो गए, इस तरह से चार। अगर मैं कहूँ ये है हमारे पास, इसका क्लोरिनेशन कराया जाए तो कितने प्रोडक्ट बनेंगे, तो केवल वन, क्योंकि कहीं भी जोड़ दो आप, ठीक है, ओनली वन प्रोडक्ट। इसमें कितने दिखाई दे रहे हैं आपको, फोर प्रोडक्ट। क्यों? क्योंकि इसमें कितने थे, four set of equivalent hydrogen, इस तरह से। तो ये बात तो अच्छी तरह समझ गए होंगे, और ऐसे क्वेश्चन आते हैं। फिर आप देखो, ठीक है, रिलेटिव एक आती है रिलेटिव रिएक्टिविटी, समझ गए बच्चों, ऑफ क्लोरिनेशन, कि जब हम क्लोरिनेशन करा रहे हैं तो रिलेटिव रिएक्टिविटी ऑफ, ठीक है, यहां पर आएगा डिफरेंट हाइड्रोजन, समझ गए बच्चों, टूवर्ड्स क्लोरिनेशन। मतलब है कि वन डिग्री, जैसे यहां पर लिखा है थ्री डिग्री सी एच, यहां लिखा है two degree C H, two degree C H, और यहां लिखा है वन डिग्री सी एच। तो रिएक्टिविटी ऑर्डर ये है बच्चों क्लोरिनेशन के रिस्पेक्ट में, ठीक है, कि ये five ratio three point eight ratio one, इसका मतलब समझ रहे हो कि वन डिग्री अगर एक यूनिट रेट से चल रहा है तो उसी समय टू डिग्री हाइड्रोजन का जो सब्सटीट्यूशन होगा थ्री पॉइंट एट से, और जो three degree, sorry two degree का और थ्री डिग्री का फाइव टाइम्स ज्यादा होगा। यहां तक आप समझ गए। और अगर आपको ब्रोमिनेशन में देखना है, ठीक है, तो ब्रोमिनेशन में three degree C H, two degree C H और वन डिग्री सी एच। तो ये तो होता है बच्चों ब्रोमिनेशन में जो ये ऑर्डर है ना ब्रोमिनेशन के लिए, ये बहुत ज्यादा है। कितना होता है देखो, ये थ्री डिग्री का तो होता है सोलह सौ, ठीक है, ये हो जाएगा, ये होता है एट्टी टू टाइम्स, और ये जो होगा ये है वन टाइम्स। इसका मतलब है कि अगर आप ब्रोमिनेशन देखो, ठीक है, कि ब्रोमिनेशन जो होगा, ब्रोमिनेशन हाईली सिलेक्टिव, ठीक है, highly selective in the in the site of attack means, ठीक है, वन प्रोडक्ट जो होगा यील्ड हाई या वन प्रोडक्ट जो वन प्रोडक्ट होगा, ठीक है, वन प्रोडक्ट मतलब मेजर, मेजर वो लगभग 99% तक मिलेगा। समझ गए ना कि आप देख रहे हैं एक, तो अगर आप यहां पर प्रोडक्ट के मोल्स निकालना चाहें बच्चों, ठीक है, कि प्रोडक्ट मोल्स, तो आपको यहां ध्यान रखना है रिएक्टिविटी ऑर्डर, रिएक्टिविटी जो है यहां पर लेना है आपको रिलेटिव, ठीक है, relative reactivity into number of number of equivalent hydrogen. समझ गए बच्चों कि relative reactivity into number of equivalent hydrogen. इससे प्रोडक्ट के मोल्स निकाल सकते हैं कि थ्री डिग्री से कितने मोल्स बनेंगे, वन डिग्री से कितने मिलेंगे, ठीक है, इस तरह से। और फिर आपको बस यही ध्यान रखना है कि जो मेजर है वो कौन है और माइनर कौन है। देखो इस तरह से, जैसे ये लिखा है C H three, C H two, C H three, हम देखें इसके दो प्रोडक्ट बनेंगे, C H three, C H two, C H two, C L, और एक प्रोडक्ट होगा C H three, C H, C L and C H three. ये ए है, ये बी है। आपने देखा ये टू डिग्री सी एच है और ये वन डिग्री सी एच है। टू सेट दिख रहे हैं। अगर आप वन डिग्री हाइड्रोजन देखें, ठीक है, तो टोटल कितने दिख रहे हैं, टोटल सिक्स एच है। और टू डिग्री एच देखो तो ये कितने हैं आपके पास, टू। तो एक मोल्स देखो आप कि ए के कितने मोल्स होंगे, ठीक है, तो फिर आप पाओगे कि कौन ज्यादा बन रहा है कौन कम। तो मोल्स ऑफ अगर हम ए के कहें, ठीक है बच्चों, तो रिलेटिव रिएक्टिविटी एक ए मतलब है वन डिग्री वाले तो कितने हैं सिक्स, और उनकी है तो ये कितने हो जाएंगे सिक्स मोल। ऐसे ही अगर आप बी के निकालेंगे तो टू है और रिलेटिव रिएक्टिविटी थ्री पॉइंट एट तो सेवन पॉइंट सिक्स मोल।
सोचो आपको कि जो बी है यहाँ पर ये क्या है बच्चों, मेजर, ठीक है, then ए, मतलब यहाँ पर ये माइनर हो गया बच्चों और ये क्या हो जाएगा, मेजर। बात समझ गए ना मेरी कि दोनों चाहो तो आप इसका परसेंटेज भी निकाल सकते हैं। अब मान लिया जाए कि आपको ये दिया है कि ये है इस तरह से मॉलिक्यूल, अब इसके प्रोडक्ट्स पूछे जाएँ, ठीक है। अभी आपने देखा था एक यहाँ पर Cl जोड़ दें, ये A हो गया, ठीक है, एक यहाँ पर Cl जोड़ दें, ये B हो गया, एक यहाँ पर Cl जोड़ दें, C हो गया, एक यहाँ पर Cl जोड़ दें, D हो गया, है ना। अगर मैं कहूँ A कितने मोल होंगे, देखो तो A के होंगे थ्री इंटू वन, तो कितने हो जाएँगे थ्री, ओके। अगर मैं कहूँ B के कितने होंगे, B secondary है टू है, तो two into three point eight, मतलब ये कितने हो जाएँगे सेवन पॉइंट सिक्स। अब आते हैं C कितने होंगे, C वाले, तो एक ही हाइड्रोजन है तो वन इंटू फाइव, तो ये कितना हो जाएगा फाइव, और D देखो बच्चों वन इंटू सिक्स, तो ये कितने हो जाएँगे सिक्स। तो सबसे ज्यादा ये बन रहा है, तो यहाँ पर यही क्या होगा, मेजर प्रोडक्ट होगा। बात समझ गए अच्छी तरह से। अब मान लो ये लिखा है आपके पास C H three whole thrice C H, ठीक है। अब मैं कहूँ यहाँ ब्रोमिनेशन कराया गया है लाइट की प्रेजेंस में, तो बना है C H three whole thrice C B R, ठीक है, और सी एच थ्री, और एक प्रोडक्ट और अगर हम देखें कि सी एच थ्री है ये, तो यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास C H three, C H three और C H two C L, ठीक है, यह सॉरी बी आर, ठीक है, और यहाँ पर ये है C H three C C L और plus C H three whole twice C H C H two C L. तो अगर ये ए है और ये क्या है बच्चों बी, तो सोचो आप कि जो ए है ब्रोमिनेशन में वो कितना होगा। तो आप देखो इसमें ब्रोमिनेशन में जो थ्री डिग्री है तो एक ही था, लेकिन सोलह सौ, तो इस तरह से इसके सोलह सौ मोल बनेंगे। जबकि इसी में जो बी है, ठीक है, तो वो कितना है देखो तीन और तीन छह और तीन नौ थे, कुल मिला के आपके पास इसमें कितने हैं नौ, तो नाइन इंटू वन, तो ये कितना हो, तो ये हम ये कहें कि अप्रोक्सीमेट हंड्रेड परसेंट ही दिख रहा है ना, एक कहाँ सोलह सौ मोल कहाँ ये। जबकि अगर आप क्लोरीनेशन में देखो कि क्लोरीनेशन में कितना होगा, ठीक है, तो ए के अगर आप क्लोरीनेशन में निकालोगे तो कितना हो जाएगा, देखो थ्री डिग्री है, तो यहाँ पर क्लोरीनेशन में अगर आप जाएँगे तो यहाँ पर कौन कितना बन जाएगा, तो यहाँ पर हो जाएगा फाइव इंटू वन मीन्स ये हो गया फाइव, और जो बी है वो नाइन इंटू क्या हो जाएगा बच्चों, वन, तो ये कितना हो नाइन, तो यहाँ पर ये मेजर है और ये है इस तरह से। तो अगर आप ये वाला देखें कि जो ए है वो कितना बना क्लोरिनेशन में, ये ए ले लें और ये क्या है बी, तो ए कितना आया, तो ए लगभग आप देखोगे 34% के आसपास आएगा, सॉरी ये वाला, ठीक है, और ये उसका बाकी 66% के आसपास आएगा। तो आप देख रहे हैं कि bromination is the more selective than chlorination, मतलब हम ये कह सकते हैं ना कि ब्रोमिनेशन इज, ठीक है, मोर सिलेक्टिव देन क्लोरिनेशन। समझ गए बच्चों, मोर सिलेक्टिव मींस ज्यादा सिलेक्टिव प्रोडक्ट बन रहा है, मतलब हाईली रीजियो सिलेक्टिव है, समझ गए ना, इस तरह से ये है। अब मैं कुछ पॉइंट और बता दूं, जैसे कि आयोडीनेशन है, ठीक है बच्चों, आयोडीनेशन इज रिवर्सिबल, ये होता है reversible and very slow the reaction. अगर हम इस रिएक्शन को क्या करना चाहें, रिएक्शन कैन इरिवर्स्ड रिवर्स्ड बाय, ठीक है, प्रेजेंस ऑफ एच जी ओ है या एच एन ओ थ्री है या एच आई ओ फोर है, ठीक है, because these जो ऑक्सीडाइजर है ना, ये oxidiser oxidised H I means यहाँ लिखा है मान लो सी एच फोर, आपने I T से रिएक्शन करा दी, हीट किया, बना सी एच थ्री आई और प्लस क्या एच आई, तो ये रिएक्शन फिर रिवर्स हो जाएगी क्योंकि ये रिड्यूसर होता है बहुत ही ज़्यादा, ठीक है। तो इसका मतलब है कि अगर हम यहाँ एच जी ओ ले लें तो केवल सी एच थ्री आई बनेगा, एच आई हट जाएगा। क्यों? क्योंकि H I plus H G O तो बन जाएगा एच जी आई टू और प्लस क्या एच टू। तो इस तरह से ये हटा देगा और रिएक्शन केवल फॉरवर्ड डायरेक्शन में ही चलेगी, ये रिवर्स होगी लेकिन ये रिवर्स नहीं होगी। दूसरा पॉइंट याद रखना है, ठीक है, कि जो हैलोजनेशन है बच्चों, हैलोजनेशन मीन्स free redical जो सब्स्टिट्यूशन होता है, समझ गए ना, takes place three step, in three step, ये तीन स्टेप्स में होता है। एक तो होता है चेन इनिशिएशन, पहला स्टेप, दूसरा होता है चेन प्रोपागेशन ठीक है, ये है, और तीसरा होता है चेन टर्मिनेशन। हम इसकी मैकेनिज्म अलग से लेंगे, समझ गए ना। आज अभी मैं यहाँ नहीं बता रहा हूँ, मेन जो पॉइंट्स थे। फिर आता है कि रिएक्शन जो है बच्चों, ठीक है, इनिशिएटेड बाय परऑक्साइड, और मेनली लिया जाता है C six H five C O whole twice O two, ठीक है। तो इस परऑक्साइड की प्रेजेंस में ज़्यादातर जो है इनिशिएट की जाती है, इनिशिएटेड बाय प्रेजेंस, ठीक है, एंड लाइट, हीट, इस तरह से। नेक्स्ट है कि रिएक्शन को अगर मान लो oxygen added in small amount, अगर इसमें स्मॉल अमाउंट में ऑक्सीजन एडेड कर दी जाए तो रिएक्शन क्या हो जाती है, slow down due to, due to formation of less reactive free radical, ठीक है। मतलब जैसे ये है सी एच थ्री और यहाँ पर ओ टू आ गया, तो इस तरह से एक परऑक्साइड free redical बनता है जो कि लेस रिएक्टिव होता है और रिएक्शन जो है वहीं पर रुक जाती है इस तरह से। तो यहाँ तक आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे कि इस तरह की जो रिएक्शन है हैलोजनेशन, वो किस तरह से रीजियो सेलेक्टिव हैं, किस तरह से चलते हैं। तो मैंने ये आपको एक हैलोजन के बारे में अच्छी तरह से बता दिया। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है बच्चे, इससे क्वेश्चन आपको खूब मिलेंगे, आप उनको करके देखना, ठीक है। फिर मिलते हैं नेक्स्ट में।